नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की नई वीडियो में। फ्रेंड्स, CRPC 1973 इसके अंदर आज हम टॉपिक डिस्कस करेंगे सेक्शन नंबर 54A से लेकर सेक्शन नंबर 60A तक। इसके अंदर बेसिकली आज हम डिस्कस करेंगे कि जब भी एक पर्सन को police अरेस्ट करती है तो उसकी आइडेंटिफिकेशन कैसे होगी, क्या आइडेंटिफिकेशन होती है, जब उसको अरेस्ट करेगी तो उसकी हेल्थ एंड मेजर्स को चेक करेगी, अरेस्ट कैसे करेगी और अरेस्ट करने के बाद क्या प्रोसीजर अडॉप्ट करेगी, और अगर खुद अरेस्ट नहीं करती, किसी सबॉर्डिनेट को अरेस्ट करने के लिए कहती है तो क्या प्रोसीजर अडॉप्ट करेगी। और लास्ट में जो हमारा ये सेक्शन 60A इसमें बोलता है वो ये बोलता है कि आपको इसी का प्रोसीजर जो है स्ट्रिक्टली फॉलो करना पड़ेगा। तो चलिए सेक्शन नंबर 54A से हम इसको शुरू करते हैं। Section number 54A, identification of a person arrested. देखिए यहाँ ये सिंपल सी बात बोली गई है कि जब भी एक इंसान को अरेस्ट किया जाएगा तो उसकी आपको आइडेंटिफिकेशन करानी है जिस, जिस पर्सन ने उसके खिलाफ कंप्लेंट कराई है कि हाँ यही पर्सन है जिसके खिलाफ आपने कंप्लेंट कराई है। और वहीं अगर कोई ऐसा पर्सन है कि जो लुनेटिक है या मेंटली डिस्टर्ब्ड है तो उसकी जो आइडेंटिफिकेशन होती है वो मजिस्ट्रेट के सामने होती है, ताकि मजिस्ट्रेट के सुपरविजन के अंडर हो कि वो आइडेंटिफिकेशन कैसे की गई है। सिंपल सी बात यहाँ पर बोलते हैं। और ये 2005 के अंदर ये जो सेक्शन है ये ऐड किया गया था। और उसके बाद हमारा अगला सेक्शन आता है सेक्शन नंबर 55। 55 बोलता है procedure when police officer depute subordinate to arrest without warrant. देखिए यहाँ पर एक बहुत बड़ी बात बोली गई है कि जब भी एक पर्सन, देखिए जब भी अरेस्ट किया जाता है वो एक तो होता है वारंट के साथ, एक होता है विदाउट वारंट। विदाउट वारंट के लिए हमारा स्ट्रिक्टली सेक्शन फॉलो करता है सेक्शन नंबर 41 कि जहां police ऑफिसर को पावर दी गई है कि विदाउट वारंट जब भी कोई पर्सन को अरेस्ट किया जाएगा तो उसके लिए क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स हैं। इंग्रेडिएंट्स तो वहां बता दिए, लेकिन अरेस्ट का भी बता दिया, लेकिन यहां अलग बात क्या आ गई सेक्शन नंबर 55 में। सेक्शन 55 में अलग बात यहां पर यह निकाल के बताई इन्होंने कि जब एक पर्सन police ऑफिसर खुद अरेस्ट नहीं करता, वो अपने किसी सबॉर्डिनेट को बोलता है, किसी लोअर police ऑफिसर को बोलता है अपने कि जाओ तुम जाकर अरेस्ट करके आओ, तो उसके लिए यहां पर यह क्लियरली बताया गया है सेक्शन नंबर 55 में कि वो चीज रिटर्न में दी जाएगी सबसे पहले। और दूसरा, जब भी वो सबॉर्डिनेट police ऑफिसर अरेस्ट करेगा, अरेस्ट करके वो अपने सीनियर के पास लाके उसको प्रोड्यूस करेगा और वो उन्हें अरेस्ट करेंगे। ठीक है, तो यहाँ इसी बात को लिए क्लियर किया गया है। देखिए एक बात आप ध्यान रखिएगा कि जब भी कोई सबॉर्डिनेट अरेस्ट करने जाएगा विदाउट वारंट में, एक बात को जरूर याद रखिएगा, इसको अंडरलाइन कर लीजिए, हेडलाइन के अंदर लिखा है विदाउट वारंट, ये इसके अंदर मेन पॉइंट है कि इसके लिए ही यहाँ पर इंग्रेडिएंट्स सेक्शन 55 के गिवन है कि जब भी एक सबॉर्डिनेट अरेस्ट करने जाएगा तो उसको रिटर्न में जरूर होना चाहिए उसके पास, सिर्फ मुंह जुबानी से कोई काम नहीं होता लीगल लैंग्वेज में, जो भी चीज होगी वो रिटर्न में होगी, डॉक्यूमेंट्री होगी। चलिए अगला section, section number 55A, health and safety of a arrested person.
अब police ने अरेस्ट कर लिया, अब जब वो पर्सन जो अरेस्ट कर लिया उसकी सेहत का ध्यान रखना और उसकी हेल्थ का ध्यान रखना और उसकी सुरक्षा का ध्यान रखना, इसका ध्यान police ऑफिसर की ड्यूटी बनती है। सेक्शन 55 ए हमें इस बात से क्लियर करता है कि जब भी एक पर्सन अरेस्ट किया जाएगा उसकी हेल्थ और सेफ्टी दोनों चीजों का प्रिकॉशंस police ऑफिसर की ड्यूटी है। Section number 55, person arrested to be taken before magistrate और officer in charge of a police station. देखिए ये जो सेक्शन है ये हमें इस बात से क्लियर करता है कि जब भी एक पर्सन को अरेस्ट किया जाएगा तो उसे 24 घंटे के अंदर अंदर एक मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होगा और या फिर अपने police ऑफिसर के सामने। देखिए 24 घंटे का प्रोसीजर तो फॉलो करता है कि जहां मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना है, ठीक है। और रीजनेबल टाइम यहां पर इसलिए लिख दिया क्योंकि वो अपने police ऑफिसर इंचार्ज के सामने भी उसे लेकर जाएंगे 24 घंटे के अंदर अंदर। सबसे पहले क्या होता है, देखिए एक बात आप समझ लीजिए, सबसे पहले कोई पर्सन को अरेस्ट करते हैं, उसे अपने police ऑफिसर में ले, police स्टेशन में ले जाते हैं police ऑफिसर के पास, फिर वहां से 24 घंटे के अंदर अंदर उसे वहां पर, उम, मजिस्ट्रेट के पास पेश करना होता है। अब उसके बाद अगला सेक्शन, सेक्शन 57, ये बोलता है person arrested not to be detained more than 24 hours. अलग-अलग सेक्शन यहां पर डील करते हैं, ये एक ही बात है लेकिन डिफरेंट चीजें घुमाकर बताई गई हैं, लेकिन सब में एक-एक वैरायटी है। इसमें देखिए वैरायटी क्या है, person arrested not to be detained more than 24 hours. यहां इस बात से क्लियर कर दिया कि एक तो बोलते हैं कि 24 घंटे के अंदर अंदर पेश करो, और यहां दूसरी बात क्या बोल दी, 24 घंटे से ज्यादा आप उसे रख नहीं सकते। तो रख नहीं सकते तो रख कैसे लेते हैं, तो वो रखने का प्रोसीजर है, वो 15 दिन के लिए police कस्टडी की डिमांड करते हैं, जो कि एक मैक्सिमम टाइम पीरियड होता है, और वो 15 दिन के एक्सपायर होने के बाद वो कंटिन्यूएशन में जितना चाहे उतना मांग सकते हैं, ठीक है, मैक्सिमम 15 डेज है। तो यहां पर यही बताया गया है कि जो इन्वेस्टिगेशन है वो 24 घंटे के अंदर अंदर, अ, पूरी हो जानी चाहिए। अगर वो पूरी नहीं होती है तो उसे आप, अ, मजिस्ट्रेट के सामने पेश करेंगे कि हमें police कस्टडी चाहिए इसके लिए, ठीक है। इसके अंदर, अ, सेक्शन 167 का भी प्रोविजन अप्लाई होता है कि अगर उसे कस्टडी में रखा हुआ है तो उसे आपको बेल देनी पड़ेगी। और दूसरा यहाँ पर जुडिशियल कस्टडी जो मैंने बताया आपको, जुडिशियल कस्टडी का भी यहाँ पर प्रोविजन बनता है अंडर सेक्शन 309, अगर वो बनता होगा तो उसका एक फर्दर प्रोसेस है। उसके बाद सेक्शन 59, अ, सॉरी 58, section 58 police to report apprehension. देखिए ये सेक्शन हमें इस बात से क्लियर करता है कि जो ऑफिसर इंचार्ज है, इसको बेरेट को पढ़ लेते हैं एक बार। Officer in charge of a police station shall report to the district magistrate और if he so direct to the sub divisional Magistrate the case of all persons arrested without warrant within the limit of their uh, respective station, whether such person have been admitted to bail or otherwise. यहां पर इस सेक्शन में क्या क्लियर किया है सेक्शन 58 में कि जो police ऑफिसर है ना, वो जिनको भी अरेस्ट करता है उसका एक रिकॉर्ड तैयार करता है। रिकॉर्ड तैयार करके वो मजिस्ट्रेट के सामने सारा रिकॉर्ड डेली का जाएगा, डेली का सारा रिकॉर्ड जाता है कि हमने इस पर्सन को अरेस्ट किया और ये इसका रिकॉर्ड है, हमने इसको बेल दे दी क्योंकि ये बेलेबल ऑफेंस था, इसकी श्योरिटी हमने ले ली, या फिर कोर्ट से बेल आ रखी थी तो कोर्ट से बेल आ गई, ये बेल हमने उसको प्रोवाइड कर दी और ये इसका रिकॉर्ड है, या फिर हमने बेल नहीं दी तो ये उसका रिकॉर्ड है। तो यहां पर इस बात से सेक्शन 58 के अंदर क्लियर किया गया है। अगला सेक्शन, अगला सेक्शन हमारा है section number 59, discharge of a person apprehended. अब देखिए police ऑफिसर ने अरेस्ट कर लिया, अब उसे आप सिंपली छोड़ नहीं सकते। सेक्शन 59 इस बात से क्लियर करता है बिल्कुल साफ शब्दों में। क्या लिखा है, 3 लाइन का सेक्शन है लेकिन बहुत ही बड़ा सेक्शन निकलता है कि police ऑफिसर के पास इतनी पावर नहीं है कि जिस पर्सन को वो अरेस्ट कर लेते हैं उसे खुद ही छोड़ दे। No person who has been arrested by a police officer shall be discharged except on his own bond or on bail or under the special order of a magistrate. कैसे छोड़ेंगे? या तो लॉ प्रोवाइड कर रहा है, लॉ क्या प्रोवाइड कर रहा है कि बेल बॉन्ड भर दो और चले जाओ, या फिर दूसरा कि special order of a magistrate, या फिर कोर्ट छोड़ेगी, कोर्ट छोड़ेगी या कानून छोड़ेगा, police वाला कभी नहीं छोड़ेगा क्योंकि सेक्शन 59 से वो बाउंड है। सेक्शन 59 एक बहुत ही बेस सेक्शन बनता है क्योंकि यहां पर इसका मिसयूज भी बहुत होता है। प्रैक्टिकल लाइफ में आप देखते होंगे कंप्लेंट्स बहुत जाती हैं कि police ऑफिसर ने उसे छोड़ दिया, छोड़ कैसे दिया? 59 तो कहता है कि आप छोड़ नहीं सकते, तो वहां पर वो बाउंड है, कोई police ऑफिसर ऐसे छोड़ता नहीं है। इस बात से आप ध्यान रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा इसको। प्रैक्टिकल जो मेरे फ्रेंड्स एडवोकेट हैं जो प्रैक्टिस कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला सेक्शन हमारा आता है section number 60, power on escape to pursue and retake. इसमें यह बताया गया है, इस सेक्शन में इस बात से क्लियर किया गया है सेक्शन नंबर 60 में कि जब भी एक पर्सन एस्केप कर जाएगा यानी कि भाग जाएगा police कस्टडी से, तो उसको जब भी रेस्क्यू किया जाएगा तो उसे इमीडिएटली अरेस्ट कर लिया जाएगा। यानी कि जब कोई भाग जाता है जेल से या कस्टडी से तो उसे इमीडिएटली अरेस्ट कर लिया जाएगा, चाहे वो इंडिया में कहीं भी हो। और ये सेक्शन सिर्फ उन्हीं पे अप्लाई नहीं करता कि जो police ऑफिसर्स हैं, ये दूसरे पर्सन पे भी अप्लाई करता है, जैसे कि जेलर हो गया, जेलर भी पकड़ सकता है जाकर, और कोई आम इंसान है वो भी इसके अंदर कवर हो जाता है। लास्ट सेक्शन हमारा आता है section number 60 A, arrest to be made strictly according to the code. देखिए ये जो सेक्शन है लास्ट हमारा, इस बात से बहुत ही अच्छे से क्लियर कर दिया इसने, no arrest shall be made except in the accordance with the provision of this code और any other law for the time being in force provided for arrest. कि जब भी कोई अरेस्ट होगा, या तो इस लॉ के अंडर या कोई और लॉ जो हमें अरेस्ट के लिए पावर देता है, लॉ प्रोवाइड करता है, उसी के प्रोविजन के अंदर स्ट्रिक्टली कंप्लाई कर कर ही अरेस्ट किया जाएगा। अपनी तरफ से कोई और लॉ इंट्रोड्यूस नहीं कर सकते। ये strict apply application of law के लिए हमारा सेक्शन 60 ये जो लास्ट का है ये डाला गया है। 2008 में ये ऐड किया गया था, इस बात को आप जरूर नोट कर लीजिएगा। ये इसके अंदर इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि दो कब ऐड किया था ये, ये 2008 में ऐड किया था। तो गाइज आई होप कि यहाँ से आपको ये जो पूरा चैप्टर मैंने अभी तक समझा दिया है, यहाँ से ये हमारा चैप्टर नंबर जो 5 है ये कंप्लीट हो गया। 54A से लेकर 60A तक सेक्शन बचे थे, ये भी मैंने इस वीडियो में यहाँ पर कवर कर दिए। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये जो वीडियो है ये पसंद आई होगी। पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आप सभी के लिए ऐसे ही legal knowledge, word by word explanation और डिटेल के अंदर लॉ शेयर करता हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।